तो दोस्तों, पास्ट में हम लोग एक बार बात कर चुके हैं कि स्वीडन का Gripen फाइटर जेट पिछले आठ नौ सालों से एक नए कस्टमर के लिए परेशान हो रहा है। लेकिन दोस्तों, समस्या वाली बात यह है कि बीच-बीच में रफाल जैसे फाइटर जेट इतने ज़्यादा प्रचलित हुए कि उन्होंने सिंगल इंजन फाइटर जेट की जो वैल्यू थी उसे काफ़ी ज़्यादा कम कर दिया और अब दुनिया के गिने चुने देश ही इस तरह के फाइटर जेट खरीद पा रहे हैं। उनमें भी मोस्टली आपको वही सारे देश मिलेंगे जो काफ़ी छोटी एयरफोर्स रखते हैं, जिनकी रिक्वायरमेंट छोटी है। इसके अतिरिक्त सिंगल जेट वाले फाइटर जेट ज़्यादा देशों की अब पसंद नहीं रह गए हैं। हालांकि इसका टेक्निकली कोई भी औचित्य नहीं बनता अगर भारत जैसा विशालकाय देश इन फ्यूचर तिरासी तेजस मार्क वन ए और 200 की संख्या में Tejas mark two fighter jet अगर प्रोड्यूस करने जा रहा है अपनी एयरफोर्स के लिए, तो इनकी आवश्यकता कभी खत्म नहीं हो सकती, ये कहा जा सकता है। लेकिन फिलहाल फिर भी देखा गया है कि जो सक्षम देश हैं वो ज़्यादातर रफाल जैसे फाइटर जेट ही खरीद रहे हैं। हालांकि बीच में स्वीडन को थोड़ा सा मौका जरूर मिला ब्राजील की तरफ से, जब उन्होंने कुछ थोड़े बहुत फॉलो ऑन ऑर्डर के तहत Gripen फाइटर जेट के ऑर्डर दिए। इसके अतिरिक्त स्वीडन के पास अन्य कोई भी नया ग्राहक नहीं है। इसी को लेकर दोस्तों मैंने आपको कुछ समय पहले एक एक्सक्लूसिव खबर बताई थी, जब शांग्रीला डायलॉग चल रहा था सिंगापुर में। वहां पर मैंने आपको बताया था कि स्वीडन और साथ ही Philippines के बीच में एक एमओयू साइन हुआ है और इसके तहत स्वीडन ये चाहता है कि अपने पुराने फाइटर जेट जो Gripen के हैं, एक्चुअली Gripen सी, वो Philippines एयरफोर्स को बेच दिए जाएं और इसमें Philippines भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड दिखाई दे रहा था। अब Philippines की अगर बात की जाए तो उसे लाइट वेट फाइटर जेट की ज़रूरत थी, जिसके लिए एचएएल काफ़ी लंबे समय से प्रयास कर रहा था। और Philippines के साथ चूंकि हमारे डिफेंस रिलेशनशिप काफ़ी ज़्यादा पुराने हैं, ब्रह्मोस का भी पहला कस्टमर है, अन्य कई तरह के हथियार वो हमसे खरीदता रहा है, तो यहाँ पर भारत को बहुत ज़्यादा उम्मीदें दिखाई दे रही थी कि तेजस Philippines द्वारा खरीद लिए जाएंगे। लेकिन जब वो एमओयू साइन हुआ था, मैंने आपको उसी वक्त कह दिया था कि अब मुझे नहीं लगता कि तेजस फाइटर जेट की दाल गलने वाली है Philippines के अंदर, और अब कुछ ऐसी खबरें निकल कर आ रही है। दरअसल कम प्राइस वगैरह की वजह से Philippines बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रहा है स्वीडन के पुराने Gripen फाइटर जेट में, और संभवतः आने वाले कुछ ही समय में इनको लेकर कोई ना कोई डील भी हो जाएगी। इसके पीछे कुछ और कारण भी बताए जा रहे हैं। दरअसल Philippines के पास F A fifty fighter jet भी है साउथ कोरिया का, जिसके अंदर F four zero four engine का इस्तेमाल किया जाता है। और बड़ी बात कि ये जो Gripen पुराने वाले फाइटर जेट हैं, इनके अंदर भी अमेरिका की जनरल इलेक्ट्रिक के F four zero four engine इस्तेमाल किए गए हैं, तो दोनों को मेंटेन करना भी थोड़ा सा आसान हो जाएगा। ये एक बहाने के तौर पर देखा जा रहा है। बाकी कीमतें कम हैं और चूंकि इनके बीच में पहले ही एमओयू साइन हो गया है, तो इन फ्यूचर जल्दी ही इनके बीच में कोई डील हो सकती है, जिससे तेजस का पत्ता डेफिनेटली कट सकता है। लेकिन दोस्तों इसके बाद एक और नई खबर निकल कर आ रही है और वो सीधे जुड़ी हुई है स्वीडन और भारत से। दरअसल भारत के अंदर भी अपने Gripen फाइटर जेट को बहुत ज़्यादा मजबूती से पुश कर रहा है स्वीडन। वैसे इस तरह की खबरें बार बार निकल कर आई है कि जो भारत एमआरएफए प्रोग्राम करने जा रहा है, जिसमें 114 की संख्या में विदेशी फाइटर जेट हम लोग खरीदेंगे, इसके लिए स्वीडन द्वारा कई तरह के लुभावने ऑफर्स हमें दिए, जिसमें संपूर्ण टेक्नोलॉजी ट्रांसफर वगैरह, लोकल मैन्युफैक्चरिंग वगैरह, इसके साथ साथ राफेल के साथ कीमतें कंपेयर करके भी बताई गई और ये कहा गया कि एक रफाल की तुलना में दो Gripen फाइटर जेट ले लीजिए। इसके साथ साथ उनकी तरफ से ये भी आश्वासन दिया गया कि आप जो अपने आगामी प्रोजेक्ट कर रहे हैं, जिनमें तेजस और एमका जैसे फाइटर जेट शामिल हैं, इनके डेवलपमेंट में भी हम आपको सहयोग करेंगे। और कुल मिलाकर एक अच्छा पैकेज देने की वो लोग कोशिश कर रहे थे और इसमें वैसे कोई बुरी बात है भी नहीं। जो भी देश इस तरह के फाइटर जेट बनाता है डेफिनेटली उसका ये हक है कि वो किसी भी देश के सामने ऑफर कर दे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक बड़ी समस्या आ रही थी और वो समस्या थी इंजन की टेक्नोलॉजी को लेकर, क्योंकि एमआरएफए प्रोग्राम के दौरान हम लोग डेफिनेटली इंजन की टेक्नोलॉजी भी चाह रहे थे, लेकिन चूंकि स्वीडन भी अमेरिका के F four one four engine इस्तेमाल करता है तो ऐसी परिस्थिति में वो चाहकर भी इंजन संबंधित किसी भी तरह की टेक्नोलॉजी देने का कमिटमेंट नहीं कर सकता था। लेकिन अब चूंकि भारत और अमेरिका के बीच में डायरेक्टली उसी F four one four engine के लिए डील हो चुकी है जिसमें टेक्नोलॉजी हमें मिल रही है, साथ में लोकल मैन्युफैक्चरिंग की सुविधा भी है, तो यहाँ पर स्वीडन को एक अलग ही अवसर दिखाई दिया है। और स्वीडन को अब लगने लगा है कि एमआरएफए में उसकी स्थिति और मजबूत हो गई है पहले की तुलना में, क्योंकि 114 फाइटर जेट जो भी विदेशी खरीदे जाएंगे, अगर उनमें Gripen फाइटर जेट खरीद लिए जाते हैं तो सोचिए भारत के लिए कितना अच्छा अवसर होगा, क्योंकि इनमें लगने वाले इंजन भी भारत के अंदर ही बनाए जा सकते हैं, या इन फ्यूचर किसी तरह की कोई मेंटेनेंस वगैरह की जरूरत पड़ती है, स्पेयर पार्ट्स की जरूरत पड़ती है, तो वो भी भारत अपने खुद के बूते कर सकता है। साथ ही इनकी बात की जाए तो इसके अंदर एडवांस एवियोनिक्स लगा हुआ है, A E S A radar system है, साथ में जो यूरोपियन एम बी डी ए द्वारा हथियार बनाए गए हैं उनका इंटीग्रेशन इसमें किया जा सकता है, जिसमें मीटियोर मिसाइल का भी एक नाम ले सकते हैं। तो अल्टीमेटली एक बहुत ही शानदार पैकेज के साथ स्वीडन फिर से कोशिशें कर रहा है कि भारत एम आर एफ ए में हमारे फाइटर जेट खरीद ले। लेकिन अब आप थोड़ा सा ये सोचिए कि मान लीजिए हम M R F A programme में स्वीडन का ये ऑफर मान लेते हैं और स्वीडन के Gripen फाइटर जेट अपनी एयरफोर्स के लिए खरीद लेते हैं, तो ये कितना ज़्यादा उल्टा दाव हो जाएगा हमारे खुद के इंडिजिनस प्रोडक्ट के लिए, क्योंकि हमारी जो तेजस की सीरीज चल रही है, खासकर तेजस मार्क टू, वो स्वीडन के फाइटर जेट के समतुल्य है, इवन कई मामलों में उससे ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर सकता है। इसके अलावा अगर ये लोग यूरोपियन हथियारों की बात कर रहे हैं तो हमारे तेजस में भी कई सारे यूरोपियन हथियारों को इंटीग्रेशन कर सकेंगे, इसराइली हथियारों का कर सकेंगे, रशियन हथियारों का कर सकेंगे, और वैसे तो इनकी ज़रूरत ही नहीं पड़नी है, क्योंकि भारत के डीआरडीओ द्वारा ही तेजस मार्क टू का वेपन पैकेज कुछ इस तरह का तैयार किया गया है जिसका कोई अल्टर नहीं हो सकता। ब्रह्मोस एनजी, रुद्रम, इसके बाद अस्त्रा फैमिली की इन फ्यूचर टोटल चार मिसाइलें हो जाएंगी, तो वो सारी मिसाइलें लगभग सभी तरह के बॉम्ब्स बनाए गए हैं। तो इतने शानदार पैकेज को छोड़कर हम लोग क्यों भला एम आर एफ ए में स्वीडन के फाइटर जेट खरीदेंगे? क्यों ना इसके बदले हम लोग हमारी मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी को और ज़्यादा बढ़ाकर जो 200 फाइटर जेट इन फ्यूचर हम लोग तेजस मार्क टू के तैयार करने वाले हैं उन्हें और जल्दी कर लिया जाए। तो सोचिए हम लोग ऐसी परिस्थिति में तो इस समय आ ही गए हैं कि स्वीडन जैसे देश की बराबरी कर लें। स्वीडन वो जो कि हमसे काफ़ी ज़्यादा पहले से फाइटर जेट का निर्माण कर रहा है, तो ये भी एक उपलब्धि वाली बात है। वो ऑफर दे रहा है वो उसकी अलग बात है, लेकिन उस ऑफर को स्वीकार करने का हमारे पास कोई औचित्य नहीं है, क्योंकि उससे अच्छा ऑप्शन हमारे पास मौजूद है। ये हमारी उपलब्धि है। अब इस पूरे मुद्दे पर दोस्तों आपका जो भी मानना हो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।